Welcome back everyone. UPSC civil services के लिए और स्टेट पीसीएस के लिए, यूपीपीएससी के लिए हमने सिक्स क्लास की ज्योग्राफी की NCERT कवर कर दी थी, क्विक रिवीजन चल रहा था। और यह है सेवन्थ क्लास की ओल्ड NCERT, ठीक है, ज्योग्राफी की। इसमें हम प्रैक्टिस करेंगे दो टॉपिक हैं, रेगिस्तान में जीवन और शीतोष्ण घास स्थलों में जीवन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी Playlist बना रखी है, जितने भी टेस्ट होंगे उनकी प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, दूसरा स्टेटमेंट है, तीसरा स्टेटमेंट है और चौथा भी स्टेटमेंट है, ठीक है। और यहाँ इसके हैं कूट, कोई भी कूट ऐसा नहीं है जिसमें वन टू थ्री फोर चारों सही हो, ठीक है। और पूछ क्या रहा है, उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन मरुद्यान को सही तरीके से परिभाषित करते हैं या करता है। मरुद्यान यानी ओएसिस, ठीक है। तो पहला आ जाइए, मरुद्यान रेगिस्तान का वह क्षेत्र होता है जहाँ बड़ी मात्रा में पशुपालन किया जाता है, ठीक है। रेगिस्तान के वे क्षेत्र जहाँ जल सतह पर आ जाता है वहाँ मरुद्यान बनते हैं तथा ये क्षेत्र उपजाऊ होते हैं। रेगिस्तान के आसपास का वह क्षेत्र जो रेगिस्तान के फैलाव की चपेट में आ जाता है, ऐसे क्षेत्र को मरुद्यान कहते हैं। और रेगिस्तान का वह क्षेत्र जहाँ बजरी के मैदान एवं नग्न चट्टानी सतह वाले एलिवेटेड प्लेटू यानी उत्थित पठार पाए जाते हैं, इसको मरुद्यान कहते हैं, ठीक है। चार बातें हो गई, अलग अलग बात बोल रही हैं, चार स्टेटमेंट। रेगिस्तान, मरुद्यान रेगिस्तान का वह क्षेत्र होता है जहाँ बड़ी मात्रा में पशुपालन तो हो नहीं सकता मरुद्यान में, ठीक है। रेगिस्तान के वे क्षेत्र जहाँ जल सतह पर आ जाता है वहाँ मरुद्यान बनते हैं तथा ये क्षेत्र उपजाऊ होते हैं, ठीक है। ये वाला सही है, ठीक है। बाकी ये वाला गलत हो जाएगा, ये वाला भी गलत ही हो जाएगा फिर जब ये वाली परिभाषा सही हो गई तो इसकी, तो इसका आंसर क्या होगा, केवल दो हो जाएगा, ठीक है। बड़ी मात्रा में पशुपालन तो मैदानी क्षेत्र में होगा ना, जहाँ घास अधिक होगी। तो करिए एलिमिनेट, तीसरा हट चौथा सब हटाइए, पहला भी गलत है तो केवल दो इसका आंसर हो जाएगा। देखिए भौगोलिक संदर्भ में मरुद्यान यानी ओएसिस किसी मरुस्थल में किसी झरने या जल स्रोत के आसपास स्थित एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ किसी वनस्पति उगने के लिए किसी वनस्पति के उगने के लिए पर्याप्त अनुकूल परिस्थितियाँ उपलब्ध होती हैं। यदि यह क्षेत्र पर्याप्त रूप से बड़ा हो तो पशुओं और मनुष्यों को भी प्राकृतिक आवास उपलब्ध कराता है। देखिए जब रेगिस्तान की रेत को पवन उड़ा ले जाती है तो वहाँ क्या बनता है, गर्त बन जाती है, ठीक है। जहाँ गर्त में भूमिगत जल जो है वो सतह पर आ जाता है और वहाँ मरुद्यान बनते हैं। यह क्षेत्र उपजाऊ होते हैं और लोग इनके आसपास निवास करते हैं एवं खजूर के पेड़ तथा अन्य फसलें उगाते हैं, लेकिन अधिक मात्रा में पशुपालन यहाँ पर नहीं होता।
यूपीएससी प्रश्न करती है इस तरह का, जम्मू कश्मीर के पूरब में स्थित है लद्दाख, लद्दाख के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? देखिए, लद्दाख के पूरब में काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ हैं और पश्चिम में जास्कर श्रेणियाँ, लद्दाख के उत्तर में नंगा पर्वत और दक्षिण में है पीर पंजाल पर्वत श्रेणियाँ। ठीक है, और लद्दाख के उत्तर में नंगा पर्वत, दक्षिण में काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ, लद्दाख के उत्तर में काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ, दक्षिण में जास्कर पर्वत श्रेणियाँ। पहली बात तो लद्दाख के उत्तर में नंगा पर्वत नहीं है तो इन दोनों को हटा दीजिए। लद्दाख के उत्तर में है काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ, तो डी वाला सही हो जाएगा, और दक्षिण में जास्कर। ठीक है, यहाँ पश्चिम में जास्कर लिखा है, गलत है। तो जम्मू एवं कश्मीर के पूर्व में बृहत हिमालय में स्थित है लद्दाख, जो कि एक वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश है, एक ठंडा रेगिस्तान है। इसके उत्तर में काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ या पहाड़ियाँ और दक्षिण में है जास्कर पर्वत। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ लद्दाख क्षेत्र से होकर बहती हैं? सिंधु, झेलम, श्योक, चिनाब। लद्दाख से होकर बहती है इंडस यानी सिंधु और श्योक भी, झेलम नहीं, चिनाब नहीं, तो एक और चार इसका आंसर हो जाएगा डी। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं फुल पीडीएफ पाने के लिए। देखिए, लद्दाख से होकर कई नदियाँ बहती हैं, जिनमें सिंधु तथा श्योक प्रमुख नदियाँ हैं। श्योक जो है वो सिंधु की सहायक नदी है, महत्वपूर्ण सहायक नदी है, और ये नदियाँ जो है गहरी घाटियों और महाखंड यानी गार्ज का निर्माण करती हैं। लद्दाख में अनेक हिमानियाँ हैं, फॉर एग्जाम्पल ग्रेनी हिमानी, ठीक है, ग्रेंगी हिमानी। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, नीचे दिए गए कथन और कारण को ध्यानपूर्वक पढ़िए, कथन क्या कहेगा और यदि कारण इसकी व्याख्या करेगा, ठीक है, तो आंसर ए होगा, नहीं करेगा तो दो होगा, इनमें से कोई सही गलत होगा तो आंसर बी, सी या डी में से दिया जाएगा। तो कथन क्या है, भारत के उत्तर में अवस्थित लद्दाख जो है एक कोल्ड डेजर्ट है यानी शीत मरुस्थल है। क्यों है लद्दाख एक शीत मरुस्थल, इसका कारण क्या है? लद्दाख हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र में अवस्थित है। क्या ये दोनों बातें सत्य हैं? सत्य हैं तो कारण कथन की व्याख्या करता है क्या? बिल्कुल, ये दोनों की दोनों बातें सत्य हैं और जो कथन है, जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, तो ए है इसका आंसर। देखिए, लद्दाख को भारत का ठंडा रेगिस्तान यानी शीत मरुस्थल या कोल्ड डेजर्ट कहा जाता है, क्योंकि ये हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है। यहाँ वर्षा बहुत कम होती है। कितनी कम? मुश्किल से 10 सेंटीमीटर हर साल। ये तो बहुत कम हो गई। यह क्षेत्र बर्फीली हवाओं एवं तेज जलने वाले सूर्यताप का अनुभव कराता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाइए। लद्दाख से रिलेटेड ही अगला प्रश्न है। लद्दाख क्षेत्र के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। लद्दाख घाटी में सरपत यानी बिलो एवं पॉपुलर के उपवन देखे जा सकते हैं। यहाँ के अधिकांश लोग हिंदू या बौद्ध हैं और लद्दाख क्षेत्र के बौद्ध मठ अपने परंपरागत गोम्पा के साथ स्थित हैं।
अब गोम्पा पता ही नहीं होगा क्या है, तो बी वाला स्टेटमेंट तो देखिए ना, एलिमिनेशन मेथड अपनाएंगे हम। देखिए लद्दाख, ठीक है, एक तरह से जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र अभी तो अलग हो गया, और जम्मू कश्मीर की पब्लिक कैसी है, अधिकतर मुस्लिम लोग बसते हैं ना वहाँ पर, तो लद्दाख में भी हिंदू थोड़ी होंगे, अधिकांश लोग मुस्लिम होंगे या बौद्ध होंगे। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। अब जो दो गलत मिल गया तो दूसरे को कर दो एलिमिनेट, देखो पूरा आंसर निकल गया। अगर आपको सी भी डी भी नहीं, मतलब तीसरा भी नहीं पता, पहला भी नहीं पता, तो दूसरे से तो एलिमिनेट हो ही गया ना। सही है पहला और तीसरा। तो लद्दाख क्षेत्र में उच्च सूक्ष्मता के कारण वनस्पति विरल है, ठीक है। यहाँ के जानवरों के चरने के लिए कहीं कहीं पर ही घास एवं छोटी झाड़ियाँ मिलती हैं। घाटी में शरपत यानी बिलो एवं पॉपुलर के उपवन देखे जा सकते हैं। क्रिकेट का सबसे अच्छा जो बल्ला है वो शरपत यानी बिलो पेड़ की लकड़ी से बनाया जाता है। और लद्दाख के जो अधिकांश लोग हैं वो मुस्लिम या बौद्ध हैं, ना कि हिंदू और बौद्ध। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। बाकी लद्दाख क्षेत्र में अनेक बौद्ध मठ अपने परंपरागत गोम्पा के साथ स्थित हैं। गोम्पा यानी तिब्बती शैली में बने एक प्रकार के बौद्ध मठ के भवन या भवनों को कहते हैं गोम्पा। और भिक्षुओं की सुरक्षा के लिए मजबूत दीवारों और द्वारों से घिरे यह भवन साधना के लिए, पूजा के लिए, धार्मिक शिक्षा के लिए और भिक्षुओं के निवास स्थान होते हैं गोम्पा। ये पहाड़ी क्षेत्रों में बड़ी बड़ी मोनास्ट्री मिलती हैं देखने के लिए, ठीक है। उत्तराखंड चले जाओ, हिमाचल चले जाओ, लद्दाख चले जाओ, सिक्किम चले जाओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। प्रेरी, प्रेरी कहा जाता है किसको? क्या है प्रेरी? प्रेयरी। देखिए प्रेरी है घास का मैदान, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका का। नॉर्थ अमेरिका यानी नीचे वाला हो गया मैक्सिको और बीच वाला हो गया यूएसए और ऊपर ऊपर वाला हो गया कनाडा, ठीक है, यहाँ पे है प्रेरी। तो उत्तरी अमेरिका के ये घास के मैदान है, लेकिन उष्ण कटिबंधीय है शीतोष्ण कटिबंधीय है। साउथ अमेरिका के तो है ना, एलिमिनेट कर दो। यह उष्ण कटिबंधीय नहीं, यह शीतोष्ण कटिबंधीय, उत्तरी अमेरिका के डी है इसका आंसर, ठीक है। घास स्थल दो प्रकार के या ग्रासलैंड दो प्रकार के, उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, और कौन सा कहाँ है ये मैच करने के लिए पूछा जाता है। तो उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थल को प्रेरी कहते हैं। ये समतल, मंद ढलान या पहाड़ियों वाले प्रदेश हैं जहाँ पेड़ कम होते हैं और घास होती है अधिक। देखिए जिन प्रदेशों के पादप जीवन में प्रमुखता घास की अधिकता होती है उसे घास स्थल यानी ग्रासलैंड कहते हैं, और पृथ्वी की सतह का एक चौथाई भाग घास स्थल है। और जलवायु के आधार पर विश्व के जो घास स्थल हैं उनको दो मुख्य श्रेणियों में बांटा जाता है, शीतोष्ण प्रदेश के घास स्थल और उष्णकटिबंधीय प्रदेश के घास स्थल। प्रेरी के संदर्भ में एक और प्रश्न है, प्रेरी घास के मैदान के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। ये घास के मैदान पश्चिम में रॉकी पर्वत और पूर्व में ग्रेट लेक से घिरे हुए हैं, और प्रेरी घास का मैदान अमेरिका के मूल निवासी रेड इंडियन का निवास स्थल है, और अमेरिकी भैंस या बाइसन इस प्रदेश का महत्वपूर्ण पशु है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए।
ये तीनों के तीनों कथन जो हैं प्रेरी घास के मैदान से संबंधित सही हैं, डी है इसका आंसर। तो प्रेरी घास के मैदान पश्चिम में रॉकी पर्वत और पूर्व में ग्रेट लेक्स, ठीक है। ग्रेट लेक्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व की ओर उनका क्रम जो है पूछ लेता है, ठीक है। Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario, याद आ गया होगा। देखिए प्रेरी घास के मैदान अमेरिकी मूल निवासी जिन्हें रेड इंडियन कहा जाता है का निवास स्थान है। रेड इंडियन इस महाद्वीप के वास्तविक निवासी हैं। बाइसन या अमेरिकी भैंस इस प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण पशु है। निरंतर शिकार के कारण ये पशु लगभग लुप्त हो गए हैं और अब इन्हें सुरक्षित प्रजातियों की श्रेणी में रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किन नदियों का जो अपवाह तंत्र है उसका संबंध है प्रेरी घास के मैदान से? मिसिसिपी नदी, हडसन नदी, सेंट लॉरेंस नदी, सस्केचेवान नदी। देखिए वैसे तो ये सारी नदियाँ अमेरिका में बहती हैं, ठीक है। अमेरिका का मतलब नॉर्थ अमेरिका का मतलब नीचे मैक्सिको है और बीच में है यूएसए और ऊपर है कनाडा, ठीक है। प्रेरी घास का मैदान है यहाँ पर कनाडा में है और यूएसए में। तो हडसन नदी के किनारे न्यूयॉर्क स्थित है, बड़ा पूछते हैं, ठीक है। सेंट लॉरेंस नदी जो है ग्रेट लेक को अटलांटिक से जोड़ती है। यहाँ सही उत्तर मिसिसिपी नदी और सस्केचेवान नदी हो जाएगा, यानी केवल एक और दो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अपवाह, इन दोनों का जो अपवाह क्षेत्र है वो प्रेरी घास के मैदान तक है। देखिए प्रेरी घास के मैदान संयुक्त राज्य अमेरिका एवं कनाडा के कुछ भागों में फैले हुए हैं और अमेरिका के प्रेरी घास का जो अपवाहन है, ठीक है, यानी ड्रेनेज, वो मिसिसिपी तथा उसकी सहायक नदियों, जबकि कनाडा के प्रेरी घास का मैदानों का अपवाहन सस्केचेवान नदी तथा उसकी सहायक नदियाँ, ठीक है, क्लियर। तो दोनों आंसर यही होगा, एक और दो। बाकी हडसन नदी थी, एग्जाम में पूछ लेते हैं हडसन नदी को। न्यूयॉर्क शहर जो है हडसन नदी के किनारे बसा है और जो सेंट लॉरेंस नदी है वो उत्तरी अमेरिका की एक बड़ी नदी है और यह नदी जो है ग्रेट लेक्स को, ठीक है, जो ग्रेट झील हैं, महान झील, उनको अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास स्थल को क्या कहोगे? स्टेपी तो यूरेशिया में है, ठीक है, यूरोप और एशिया में, इसको हटा दीजिए। डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में है। बेल्ड, यही है बेल्ड, कैंपोज ब्राज़ील में है। ये मैच वैच करने के लिए पूछ लेता है। तो दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास स्थल को बेल्ट कहते हैं और बेल्ट 600 से 1100 मीटर की ऊंचाई वाले उर्मिल पठार होते हैं। बाकी डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, कंपोज ब्राज़ील और स्टेपी है यूरेशिया। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। कथन कारण वाला सवाल है क्वेश्चन नंबर दस। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रेरी को विश्व का धान्यागार भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? प्रेरी घास, प्रेरी क्षेत्र में गेहूँ का अत्यधिक उत्पादन होता है इसलिए, ठीक है। वही क्षेत्र है ये जिसका अपवाहन करती हैं मिसिसिपी और सस्केचेवान नदियाँ। बिल्कुल कथन और कारण दोनों सही है और व्याख्या भी करता है, तो ये है इसका आंसर।
तो देखिए, प्रेरी प्रदेश में वैज्ञानिक जो है विधियाँ, विधियों, वैज्ञानिक विधियों एवं आधुनिक उपकरणों के उपयोग से कृषि करने से जो है उत्तर अमेरिका विश्व के सबसे बड़े खाद्यान्न उत्पादकों में से एक है और गेहूँ के अत्यधिक उत्पादन के कारण प्रेरी को विश्व का धान्यागार भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। बेल्ट घास के मैदान के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, इसके पश्चिम में कालाहारी डेजर्ट स्थित है, बेल्ट घास के मैदान। बेल्ट यहाँ का है कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में। और जायरे तथा इसकी सहायक नदियाँ इस प्रदेश को सिंचित करती हैं। कौन सा सही है? बेल्ट घास के मैदान साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका में है। इसके पश्चिम में कालाहारी मरुस्थल सही है। जायरे एवं इसकी नहीं बल्कि दूसरी नदी है कोई, ठीक है, लॉरेंज, ऑरेंज ऑरेंज। दक्षिण अफ्रीका के शीतोष्ण घास स्थल को बेल्ट कहते हैं और बेल्ट यानी इसके पश्चिम में जो है कालाहारी मरुस्थल स्थित है, तो पहला वाला सही हो गया। दूसरा वाला गलत है क्योंकि लॉरेंज, ऑरेंज, ठीक है, ऑरेंज एवं लिम्पोपो की सहायक नदियाँ इस प्रदेश को सिंचित करती हैं, ठीक है, ऑरेंज और लिम्पोपो की सहायक नदियाँ इस प्रदेश को सिंचित करती हैं, बेल्ट प्रदेश को, ना कि, ठीक है, ना कि जायरे एवं इसकी सहायक नदियाँ। कांगो या जायरे जो है इक्वेटर को दो बार काटती है, एग्जाम में पूछ लेता है, और लिम्पोपो जो है वो मकर रेखा को दो बार काटती है। तो सेवन्थ क्लास की ज्योग्राफी की एनसीईआरटी, इसमें दो टॉपिक थे, ठीक है, जिससे ग्यारह प्रश्न निकलते हैं, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा।